वीदा पीपल, हम भारत के लोग जितने परांठे, जितने परांठी, जितने परांठे आपने खाने हैं, उतने अपने साथ लेके आएं और दो परांठे या परांठी, या परांठा या परांठे एक्ष्टा लेके आएं, फालतु लेके आएं अपनी भूग से ज़्यादा, अपनी खुराग से ज़्यादा और सिर्फ अचार लाएं, कोई सबजी ना लाएं, अचार किसी भी तरह का ले आएं ऐसा नियम बना वीदा पिपल में जब भी लोग इखटे होंगे आधे दिन से जादा के लिए या जब उन्हें खाने की आवश्कता बीच में होगी या रात के खानी की आवश्कता होगी, तो वो अपने घड़ से ये खाने का सामान लेके आएंगे तो बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रसन आया और उन्हें पूछे भी के खाली पराठे ही क्यों और खाली अचार ही क्यों और खाना क्यों मंगाते हैं हलवाई से क्यों नहीं बरवा लेते हैं या पैसा क्यों नहीं ले लेते हैं खानेगा ताकि खाना सबको वहां मिल जाए इसके पीछे बहुत साधहन सी बात है मगर बहुत important बात है एकवार में एक सभा में गया वो सभा जो संसत भवन है उसके पास में एक चैन्प स्पोर्ड कलब है वहाँ सभा हो रही थी round table conference थी वहाँ जो वो सजन थे वो किसी संस्था के मालिक थे प्रधान थे यानी मालिक थे और उन्होंने वहाँ बहुत साई लोगों को बुलाया हुआ था उनमें हम भी थे वो अपने हाथ से वहाँ सब को request करकर plate में बढ़िया सजा हुआ खाना दे रहे थे पहले हाफ में बाचित हुई फिर खाना हुआ दूसरे हाफ में वहाँ बाचित हुई तो वो कहने लगे कि हमको एक संख्र मराना चाहिए और इसका president कौन होगा अब जाहिसी बात है सब चुप होगे क्योंकि जिसने रोटी खिलाई है जिसका खाना खाया है उसकी मुखालफत कैसे करें और उसमें व्यक्ति है जो उससे अच्छा है वो अपने मुझे कैसे कहे तो सभा में सन्नाटा चाह गया तब मैंने ये कहा कि भाई सज्जन महोदे जिन्होंने खाना खिलाया है ये खाना हमने खा लिया आपका धन्यवाद है अगली बार जब आप सभा लगाएं तो जितने का खाना हो उसके पैसे हमसे ले ले उससे फाइदा ये है कि हम जिसका खाना नहीं खाते हैं फिर हम उसके सामने अपनी आँखें नहीं लजाते हैं जुकाते नहीं हैं हमारी जो निगाहें वो नीची नहीं रहती हैं तो हम एक सही निर्डे पर पहुंच सकते हैं क्योंकि फिर हम दबाब में नहीं रहते हैं क्योंकि जिसकी रोटी खाएंगे उसकी हमें बफादारी करनी पड़ेगी उसकी निगा नीची हो जाती है तो सही जज्जमेंट, सही बात नहीं आती तो समाज का नुकसान होता है दूसरी घटना है प्रेणा इस्थल की, दिल्ली के अंदर एक प्रेणा इस्थल है नोड़ा के अंदर, वहां ठंड के दिनों में 26 जनवरी को छुटी होती है तो कुछ लोगों ने कहा कि हम परिवार के साथ वहां इखटे होते हैं, कुछ लोग वहां आगे, कुछ लोग खान में जिसके पास पैसा था या जो अच्छा पैसा खर्श करता है, तो बहुत अच्छे उसके संसादन थे, बहुत अच्छे अच्छे उसके डब्बे थे, मठाईयां लेके आया, कोई तो बिरियानी लेके आया, कोई मतन लेके आया, कोई बिचारा साधन खाना लेके आया, त जो लोग खाना लेके नहीं आये थे वो कहा जायें तो वो बिचारे इदोदर घूम रहे थे किसी ने बुला लिया थोड़ा बहुत दे दिया तो वो मतलब शर्म के मारे उनके पास बैठ भी नहीं रहे थे क्योंकि वो खाना लेके आये नहीं तो एक तरह से वहाँ अली स्टेटस वाला सिस्टम हो गया और जो काईक में इसलिए लगाया था कि परिवार एक साथ इखटे हों वहाँ मन में इखटे होने की बजाए और बिखर गए क्योंकि किसी का संसादन बहुत अच्छा किसी का खाना बहुत अच्छा किसी बात बहुत अच्छी तब वो नियम समझ में आया जो बुद्ध ने बनाया था बुद्ध का नियम ये था कि भिक्कू संग में सारा खाना एकटा होता था और वो सारा खाना मैश होता था मैश का मतलब उसको मिक्स करते थे और फिर वो उस मिक्स हुए एक से खाने में एक से सुआद में सबको खाना खाते थे और सारे लोग खाना खाते थे तो ये बात तैय होई कि खाना एक्सा होना चाहिए और खाना उतना ही होना चाहिए जितना जरूरी है तो खाने में एक समस्य यह है कि जब हम पैसा लेते हैं किसी से तो पैसे में इंतिजाम करना पड़ता है हलवाई लगाना पड़ता है वो खाना बहुत महंगा पड़ता है और वो खाना बहुत हैवी खाना होता है पूरी है, सबजी है इस तरह का खाना बनता है या हलवाई, चावल बगरा बनाता है उसका हिसाब किताब हो जाए गलत तो गवड़ है तो संग का तूटना निश्चित होता है तो उससे बच गए तो यानि कि हमको सिर्फ चार पराठे तो खाने हैं कोई आदमी बहुत ज़्यादा लगजीरस खाना खाता हो जिसको बहुत बढ़िया खाने के आदत पड़ी हो और जो रस्मलाई रसुले खाता हो तो एक दिन के लिए छोड़ दे तो सबजी हम इसलिए नहीं मंगाते क्योंकि सबजी लेकर लेकर आएंगे सब अपनी अपनी तो सबजी को मिक्स कैसे करेंगे कहां मिक्स करेंगे कौन सी कटूरी में लखके खाएंगे कैसे खाएंगे परिशानी हो जाएगी किसी की सबजी किसी की सबजी कैसी है तो सबजी मिक्स करने में स्वाद भी खराब हो सकता है अचार ममून एक से होते हैं तेल में होते हैं या पानी में होते हैं, वो mix किये जा सकते हैं, अचार 쪽 मिलाने पर खराब नहीं होता, क्यों कि Ёद्य आपको जैसे खाने वैसे बना के लाईए to आपको आपका पराठा नहीं मिलेगा पराठे मिक्स हो जाएंगे फिर जिसको जितनी भूग है वो पराठे ले ले और उसमें से खा ले तो जो व्यक्ति बिना पराठे के या बिना खाने के वहाँ आएंगे आ सकते हैं क्योंकि किसी को जान का इना हो कोई अचाना का जाया, कोई रास्ते से आ जाया, खाना ना हो तो उस व्यक्ति को ये नहीं कहना पड़ेगा कि भाई, आप खाना खा लो क्योंकि वो जब खाना एक साथ इखटा होगा तो उसका भी राइट होगा तो दो पराठे जो आप एक्षा लाओगे वो उन व्यक्तियों के लिए हैं जो अपना खाना लाना भूल के या नहीं ला पाए तो वो आप से नहीं मांगेंगे फिर वो संग का खाना हो जाएगा वो कम्मूटी का खाना हो जाएगा वो महले का खाना हो जाएगा उस सब लोगों का खाना हो जाएगा तो उसमें उनका हिस्सा होता है तो उसको वो इज़त से खाएंगे मतलब उनकी आँखें नहीं जुकेंगी उस खाना खाते समय उनको अपने परिवार का खाना खाते समय गर्व महसुस होगा और सबका एक सा खाना होगा तो लोग कहते हैं पराठे ही क्यों लाएं, रोटी क्यों ना लाएं दरसल रोटी जो आती है वो सूख जाती है करी बार और कोई रोटी को चिपड़ी हुई लेके आ सकता है कोई बिना चिपड़ी लेके आ सकता है उसमें दिक्कत आ सकती है पराठे में तो आप तेल लगाओ या घी लगाओ तो पराठा तो लगबग एक साई होता है और पराठे सुबह से लेके साम तक खराब नहीं होते क्योंकि सुबह से साम तक उनका स्वाद नहीं भिगरता, ठंडे जरू हो जाते हैं इसलिए पराठे ज्यादा ठीक है और ये आदत इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आपने परिवर्टन करना है आपने अपने बच्चों को बचाना है आपने अगर समाज में जीतना है अगर आपने जुड़कर जीतना है तो अपने खर्चे आप मिनीमम कीजिए, कंट्रॉल कीजिए फाल्टू के खर्चे मत लगाईए इसलिए हम जो जगे है वो भी फ्री की लेते है कैसे फ्री की लेते है हमें कोई भी जगे दे दे जो हमारे समाज का है, समण समाज का है चाए वो किसी भी पार्टी में है चाए वो किसी भी धंका है चाहे वो किसी भी धर्ण का है, चाहे वो किसी भी पंत का है, चाहे वो किसी भी आइडलोजी का है, चाहे वो बुद्विहार का है, चाहे वो अंबेट का भवन है, चाहे कवीर भवन है, चाहे बालमी की भवन है, चाहे संतगार की भवन है, चाहे वो कैसा भी भवन है, किसी भ बड़ा हौल है यह पार्क है यह जंगल है यह खेत है तो हमें फ्री का जगे चाहिए क्योंकि हम पैसा खर्च नहीं करना चाहिते हैं पैसा बचाना चाहिते हैं यह अगर कोई बड़ी मीटिंग है और वो हमें जो 25 दिसंबर की है, वो रिजोर्ट्स में होगी, लखनों में होगी, उसमें उन्होंने फिक्स रखा हुआ है कि हर एक मेंबर को इतना पैसा देना है, तो अपना पैसा दे के आप बड़िया रिजोर्ट्स में फाइव स्टार में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बगर मीटिंग अगर छोटी होती है, या सो लोगों से कम होती है, या ऐसी मीटिंग होती है, जो हर महिने होनी है, या बीस दिन में होनी है, या हर अप्ते में होनी है, तो उसका पैटर्न फिक्स है, कि आपको जगे फिरी की लेनी है, और समण समाज के विक्ती की लेनी है, चा कागर्य या कोई पन्नि या कोई पोच्टर लेकर जाएं या कोई बैट्शिट लेकर जाएं और अगर खर्यूंज फरीकी मिलती है तो खर्यूंज पर बैठें हमको दरसल विचार देना है हमें बात्चीत करनी है हमें एक दूसरे के दुख और दर्द सुनने हैं और हमें परिवार की तरह जुड़ना है हमें शान और शौकत दिखा कर किसी पर आतंकमाद नहीं फिलाना है कि देखो मेरे पास तो ऐसा खाना है मेरे पास तो ऐसा कपड़ा है मेरे पास तो ऐसी कुर्सी है देखो मैं तो इतना खर्च कर सकता हूँ अच्छी बात है बावा साब ने आपको दिया है बचा के रखिए क्योंकि समय बड़ा मुश्किल आ रहा है अगर आप कम खर्च की आतत नहीं डालेंगे और पैसे को नहीं बचाएंगे तो आगे आने वाली पीडी मुसीवत में आ जाएगी और हमको सिर्फ जुड़ना ही तो है पैसा अगर जोड़ता होता तो ये जो दितने भी लोग हैं दुनिया में जो पैसे वाले लोग हैं इनके तो सारे परिवार बिखरे पड़े हैं तो उनके पास ज्यादा पैसा है तो जुड़ जाते ये लोग तो पैसा किसी परिवार को या किसी समाज को जोडने की गारंटी नहीं है बुद्ध जैसे व्यक्ति ने पैसा एकpace नहीं किया शान और सौकत एकटी नहीं की साधरन साधरन नियम बनाए जंगल में जाते थे जंगल साफ करते थे उसको बिहार में बदलते थे वहां लोगों को पढ़ाते थे, वहां क्लास देते थे और फिर वो लोग पढ़कर आगे बढ़ जाते थे और फिर ऐसी जंगल में जाके बिहार बनते थे इतने बिहार बनाए, इतने बिहार बनाए उस जगे का नाम ही बिहार पढ़ गया वही इसकी बीदा पीपल ने जो दी हुए नीती वही नीती है कि कम से कम खर्चा और ज्यादा से ज्यादा काम इसी नीती पर हमें चलना है यही नीती हमें सक्सेस्पूल लेके जाएगी धन्यवाल झाल लेके जाएगी जाएगी नीपल लेके जाएगी नीवाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो